Hello hi guys, welcome back to my channel. देखो मैंने आपको बताया ये मैं कौन सी साइट पे हूँ, आपको पता होगा इजीली आराम से पता होगा आपको मैं कौन सी साइट पे हूँ। ये ये साइट है मेरी, इस साइट पे हैं हम, ठीक है। और मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपका आगे का प्रोसेस है security Mani कैसे जमा करनी है, आपको कैसे फिल करना है वो बताने जाती हूँ। सबसे पहले आप रजिस्ट्रेशन पे जाएंगे, रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद में आपकी जो भी फिल करना है आपको वो फिल करेंगे सब कुछ, अपना रोल नंबर, एडमिट कार्ड का जो एडमिट कार्ड पे रोल नंबर है वो और रजिस्ट्रेशन आईडी है वो यहाँ पे फिल करनी है सब कुछ, ठीक है। उसके बाद में इसमें कैप्चा डालना है, उसके बाद में सेलेक्ट कोर्स करना है, जो भी आप कोर्स है वो सिलेक्ट करेंगे और कैप्चा डालना है। अब देखो जैसे आप बीएससी नर्सिंग का कर रहे हैं तो बीएससी नर्सिंग का फिर यहाँ पे करेंगे, फिर रोल नंबर डालेंगे और यहाँ पे सारी चीज़ें डालेंगे, जैसे मैं डाल के दिखा दे रही हूँ आपको, ठीक है। तो देखिए मैंने ये फिल कर लिया है। अभी फिल करने के बाद में मैं लॉगिन करूँगी। लॉगिन करने के बाद आपको दिखाती हूँ आपको मैं। देखिए ये इंटरफेस खुल के आ चुका है। अभी खुलने के बाद में आपको क्या करना है, पे सिक्योरिटी अमाउंट पर डायरेक्ट जाना है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं पे सिक्योरिटी अमाउंट पर जाऊँगी, यहाँ पे क्लिक कर दिया है मैंने। और उसके बाद सामने आपके सामने एक इंटरफेस ये वाला खुल के आ जाएगा। अभी क्या करना है आपको सिलेक्ट मोड ऑफ पेमेंट करना है, तो इस पर क्लिक करना है, फिर प्रोसीड फॉर पेमेंट करना है। प्रोसीड करेंगे आप पेमेंट को तो आपके सामने एक नया इंटरफेस खुल के आएगा ये, ठीक है। Welcome to our new user interface for a delightful online experience, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ना आपको S B I net banking से आपको पेमेंट करना है, कैसे करना है वो सब आप ध्यान रखें। अदर बैंक अकाउंट से करना है या फिर अदर पेमेंट मोड्स भी हैं, जैसे यूपीआई है, यूपीआई से करना चाहते हो वैसे कर दो, कैश एंड चेक से कर सकते हो आप, ठीक है। तो सबका एक चार्ज लिया हुआ है उन्होंने। अब जैसे आप यूपीआई से करना चाहते हो तो यूपीआई से क्या जीरो चार्ज है, देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इजीली, यूपीआई से क्या है जीरो चार्ज है, कोई चार्ज नहीं है। लेकिन बाकी देखो सभी पे, बाकी सभी पे देखो ये है आपकी एसबीआई ब्रांच कैश और चेक से, तो यहाँ पे फिफ्टी नाइन लिए हैं उन्होंने पैसे, ये दिख रहे होंगे आपको फिफ्टी नाइन, ठीक है। आगे देखो ऊपर देख लो, ऊपर आपके S B I bank net banking, यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं नेट बैंकिंग है, यहाँ पे ग्यारह रुपये लिए हैं आपसे ये, और यहाँ पे सत्रह रुपये लिए हैं आपसे, ठीक है। तो आपको जो भी मेथड आपको अच्छा लगता है, जैसे S B I net banking अच्छी लगती है तो आप उसके थ्रू कर सकते हो, यूपीआई से कर सकते हो। अगर आप यूपीआई से करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, देखो सबसे पहले क्लिक करना है आपको यूपीआई पे, तो यूपीआई पे मैं क्लिक कर देती हूँ। देखो जीरो जीरो बैलेंस है तो उस पर क्लिक कर देती हूँ मैं। क्लिक करने के बाद में आपको देखो यहाँ पर टाइम दे रहा है, यहाँ पे आपको टाइम दे रहा है ये, इन पाँच मिनट में आपको ये कंप्लीट करना है पेमेंट मेथड, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे नीचे आना है, अमाउंट आपको पता ही है, सब कुछ पता ही है, रिफंडेबल यही है, अमाउंट बट्स इतना है ओनली, ठीक है। उसके बाद में आपको क्यूआर कोड से करना है या फिर आपको वैसे करना है, बीपीए से करना है, तो आप क्यूआर कोड से करना चाहते हो तो क्यूआर कोड से कर सकते हो। तो आप यहाँ पे क्या करना है, आपको क्यूआर कोड कंफर्म करना है। उसके बाद में देखिए <clears throat> कलेक्ट रिक्वेस्ट और क्यू आर कोड ये आ गया, पे नाउ. तो पे आप इस करेंगे। अब इस पर क्या है, आपको अपनी जो फ़ोन है आपका, आपके पास में आपका फ़ोन हो उसे आप करना चाहते हो तो इस क्यू आर कोड को स्कैन करेंगे आप, ठीक है। आपका फ़ोन है, खोलेंगे आप अपना जो भी फ़ोन पे यूज़ करते हो या फिर आप पेमेंट पेटीएम यूज़ करते हो तो उसका जो क्यू आर कोड है वो उसे एक्टिवेट करेंगे। एक्टिवेट करने के बाद में इसको स्कैन करेंगे और वहाँ से पेमेंट करेंगे और यहाँ पे पे नाउ कर देंगे। बस हो जाएगा आपका, क्लियर हो जाएगा, सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी। तो आप कोई भी दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। और वो पाँच मिनट के अंदर अंदर आपको करना है, बस that's it, हो जाएगा आपका, कंप्लीट हो जाएगा ये चीज़, ठीक है। बाय, टेक केयर। देख लो आप इस वीडियो को। और यहाँ थोड़ी सी मेहनत लगती है तो प्लीज़ आप प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक कमेंट कर दो, हज़ार सब्सक्राइबर करवा दो प्लीज़ आप लोग। Thank you so much for watching, bye, take care.